हलो दोस्तों मैं संतो, स्वागत करती हूँ आपका अपनी यूट्यूब चैनल व्लोगर वीडियो में, आशा करती हूँ आप सस्थ होंगे, मस्थ होंगे, जहां भी अपने परिवार के साथ, कुशल मंगल होंगे, हम खड़े हैं इतमा मुदूला के मकबरे पे, बहुत इसे गुंबद है, पुरा मार्बल से इसको बनाया गया है, तो चारों तरफ इसके ऐसा बाग बना है, इस मगबरे का निर्मान नूर जहां ने अपने पिता गया सुदिन की याद में बनाया था, शुरुवात में उनका मन था कि इसे चांदी से बनाए, लेकिन बात में इस संगमरमर से बना हुआ ये, ताज की तरह मीनी ताज है, और ताज मेल को इसके बाद बनाया गया था, ताज मेल के बहुत सारे चीज़ें यहीं से ली गई है, इस मगबरे की सबसे खूबसुरत बात इसकी पच्चिकारी है, इसकी जो दिवारे हैं, इन पर मार्बल के अलग वो भी बहुत खूबसूरत है, काफी ठंडी हवा आती है यहां पर, गर्मी बीवेदी आप जाएं, तो अंदर आपको गर्मी का एसास नहीं होगा, इसकी दिवारे बहुत ही खूबसूरत है, इसकी जो जरोखे हैं, और इसकी जो दिवारे हैं, इसके जो दर्वाजे हैं, स की गई है पच्चेकारे पित्तरा दूरा जिसको कहा जाता है कि दिवारों के अंदर हीरे जवारा जड़े जाते थे और यहां से जो बाहर का भूप दूर sharp यह आप पमण बहुत सुकुन पता है बहुत शांतिप पता है चार Oh तरफ इसके बाग बना नहीं है यह दिपी चोटा है लेकिन ताज की बराबरी करने वाला है ताज से समानता रखने वाला है कुछ-कुछ चीजें इसकी ऐसी है जो ताज में भी नहीं मिलेगी आपको दुरलब है और इसके जो दर्वाजे हैं वो भी बहुत खूबसूरत है और दर्वाजों को लाल कथर से बनाया गया है और सफेज जो मार्बल है इसके टुकडे करकर के बीच में लगाया गये हैं काफी उंचाई पे है इसकी दिवारें वो इसका जो दर्वाजा काफी बड़ा है बहुत खूबसूरत है यहां जब आप प्रवेश करते हैं और प्रवेश करते ही सामने है आप यहां आएं तो काफी अच्छा लगता है मन को ताजगी देने वाला है यह और याद दिलाता है एक बेटी का अपने बाप को याद करना और अपने पिता को अमर करने का एक तरीका कि उस समय भी बेटियां कम नहीं हुआ करते थी अपने पिता का नाम रोशन करने के लिए वो कुछ न कुछ अलग और कुछ अच्छा करने की कोशिश करते थी यह बीच में नालियां बनी हुई है जिन से चारों बागों में पाने जाता था यह सफेद संगमरमर से यहां गया सो दिन का मकबरा बनाया गया है सामने बहुत सारे रोशन दान है जालियां है जहर प्रतीक है और यहां से बाहर का भी बहुत ही खुर्बसूरत है काफी चलचलाती धूप है लेकिन फिर भी अंदर ठंडक का एसास होता है इसी के सामने वाले कमरे में यह दो मकबरी और बने हुए हैं जो उनकी रानियों के थे यहां भी इसी तरह की जालियां है जरोखे हैं ज प्राइब कर बीवारों पर भी हीरे जवारा जड़े होते थे हुँआ हम यहां आपनी सेलफी खेजवा रहे हैं इदर सर्माजी है वो हमारी सेलफी ने पोटो ले रहे है है आम यहां पांपिछे व्लोगिंग करने के फूर्पूरस कर रहे हैं और शायद अच्छे सी फोट तो कैसा लगा आपको ये इत्माम उदूला का मगबरा इत्माम उदूला गया सुदिन की उपादी थी और उनकी बेटी ने पिता की याद में बहुत सुंदर मगबरा बनाया आज भी बेटी अपने पिता के लिए बहुत कुछ करती है और उस समय भी किया करती थी आपको यदि ये वीडियो अच्छा लगा है मखबर अच्छा लगा है तो उस बेटी के लिए एक लाइक तो बनता है कमेट जरूर करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमसे जुडे रहेंगा वीडियो को लाइक शेर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें थैंक यू